प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ आप सभी तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय सोलह प्रकाश पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि हमने पहले क्या सीखा है। अपने चारों ओर की वस्तुओं की सूची बनाइए। हम अपने चारों ओर देखने के लिए शरीर के किस अंग का इस्तेमाल करते हैं? किसी भी वस्तु को देखने के लिए नेत्र के अलावा और क्या आवश्यक है? दर्पण क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं? ये थोड़ा बहुत हम जानते हैं। चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में हम क्या पढ़ेंगे। परावर्तन के नियम, नियमित तथा विस्तृत परावर्तन, बहुप्रतिबिंब, मानवीय नेत्र और ब्रेल पद्धति। तो चलिए बच्चों, इन सभी के बारे में एक एक कर पढ़ना शुरू करते हैं। वस्तुओं को दृश्य कौन बनाता है? बच्चों, हम अपने आसपास की वस्तुओं को किस प्रकार देख पाते हैं? मुख्य रूप में हमारी पाँच ज्ञानेंद्रियों के साथ हम अपने संसार को जानते हैं। यह है देखना, सुनना, स्वाद लेना, सुगंध लेना और स्पर्श करना। नेत्र हमें देखने में, कान सुनने में, जीभ स्वाद लेने के लिए, नाक सुगंध लेने के लिए और हाथ या हम कह सकते हैं त्वचा स्पर्श के लिए सहायक होते हैं। ज्ञानेंद्रियों में दृष्टि एक सबसे महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रिय है। लेकिन बच्चों, क्या आप अंधेरे कमरे में किसी वस्तु को देख पाते हैं? नहीं ना? तो इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ है कि नेत्रों के अतिरिक्त वस्तुओं को देखने के लिए हमें प्रकाश की भी आवश्यकता होती है। किसी वस्तु को हम तब ही देख सकते हैं जब उस वस्तु से आने वाला प्रकाश हमारे नेत्रों में प्रवेश करता है।
यह प्रकाश वस्तुओं द्वारा उत्सर्जित अथवा उनसे परावर्तित हुआ हो सकता है। कुछ वस्तुएँ अपना स्वयं का प्रकाश उत्पन्न कर सकती हैं, जैसे कि सूर्य, फ्लोरोसेंट बल्ब, जलती हुई मोमबत्ती इत्यादि। इन्हें हम दीप्त वस्तुएँ कहते हैं। लेकिन हमारे जीवन में जो वस्तुएँ हम देखते हैं, उनमें से कई अपना प्रकाश उत्पन्न नहीं करती हैं, जैसे कि मेज़, कुर्सी, दीवार, कागज़ इत्यादि। इन्हें अदीप्त वस्तुएँ कहा जाता है। बच्चों, फिर हम इन अदीप्त वस्तुओं को किस प्रकार देख पाते हैं? हाँ, यह प्रकाश के परावर्तन के कारण होता है। यह अदीप्त वस्तुएँ प्रकाश को हमारे नेत्रों की ओर परावर्तित कर देती हैं। लेकिन यह परावर्तित होने वाला प्रकाश कहाँ से आता है? बच्चों, यह प्रकाश कहीं और से नहीं, बल्कि किसी दीप्त वस्तु का होता है। इसका अर्थ है कि हम किसी अदीप्त वस्तु को उस पर पड़ने वाले दीप्त वस्तु के प्रकाश के परावर्तन के कारण देख पाते हैं। इसी कारण हम दिन के समय सूर्य के प्रकाश में नीला आकाश, हरे पेड़ पौधे आदि देख पाते हैं, जो सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करके हमारे नेत्रों तक पहुंचाते हैं। रात्रि के समय हम आकाश में चंद्रमा को देखते हैं, क्योंकि चंद्रमा उस पर पड़ने वाले सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर रहा होता है। चंद्रमा स्वयं अदीप्त होता है, उसका स्वयं का प्रकाश नहीं होता। तो इस प्रकार हम वस्तुओं को देख सकते हैं। आइए बच्चों, अब हम परावर्तन के नियमों के बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, हम अदीप्त और दीप्त वस्तुओं के बारे में पढ़ चुके, तो क्या आप बता सकते हैं दीप्त वस्तुएँ किस दिशा में अपना प्रकाश परावर्तित करती हैं? देखिए, एक फ्लोरोसेंट बल्ब को देखो, यह प्रत्येक दिशा में अपना प्रकाश दे रहा है। मान लीजिए कि इस बल्ब से प्रकाश की एक किरण फर्श के साथ टकराती है।
इस किरण को आपतित किरण कहा जाता है। फर्श आपतित किरण को दूसरी दिशा में परावर्तित कर देता है। फर्श से मुड़ी हुई इस किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। लेकिन केवल यही दिशा क्यों, कोई और क्यों नहीं? यह इसलिए क्योंकि प्रकाश की किरणें दो नियमों के अधीन कार्य करती हैं। आपतित किरण के फर्श के साथ टकराने वाले बिंदु पर अभिलंब बनाइए। आपतित किरण और इस अभिलंब के बीच के कोण को आपतन कोण कहते हैं, जिसे एंगल आई के द्वारा दर्शाया जाता है। आई है एंगल फॉर इंसिडेंस, आपतन कोण। परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को हम परावर्तन कोण कहते हैं, जिसे हम एंगल आर से बताते हैं, एंगल फॉर रिफ्लेक्शन। आइए अब परावर्तन के नियमों के बारे में बात करते हैं। परावर्तन के पहले नियम के अनुसार आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। यही कारण है कि यदि कोई किरण एंगल आई या आपतन कोण पर किसी एक सतह पर टकराती है तो वह एक ही दिशा में परिवर्तित होगी, जिसका परावर्तन कोण अर्थात एंगल आर आपतन कोण यानी कि एंगल आई के बराबर होगा। यदि हम आपतन कोण को बदलते हैं तो परावर्तित किरण भी उसी अनुसार बदलेगी। एंगल आई को बराबर रखने के लिए अपनी दिशा में उसी अनुसार बदलाव लाएगी। यह था परावर्तन का पहला नियम। परावर्तन के दूसरे नियम के अनुसार आपतित किरण आपतन बिंदु के ऊपर अभिलंब और परावर्तित किरण यह सभी एक ही तल में होते हैं। इसलिए हम अपनी कॉपी पर परावर्तन को आसानी से दर्शा पाते हैं, क्योंकि सभी किरणों का तल एक ही है, हमारी कॉपी का पन्ना। लेकिन सोचो, यदि परावर्तित किरण पेज से ऊपर की तरफ उठकर बन रही होती तो क्या हम उसे देख पाते या क्या हम उसे दिखा पाते?
इस स्थिति में परावर्तन का चित्र कुछ इस प्रकार बनना था, जहां आपतित किरण और अभिलंब एक ही तल में होते, लेकिन परावर्तित किरण का तल भिन्न होना था। लेकिन यह असंभव है। आइए बच्चों, एक क्रिया के द्वारा हम परावर्तन के नियम को समझते हैं। एक मेज पर एक श्वेत शीट लगाइए। एक कंघी को इस शीट पर लंब स्थिति में रखिए। अब एक टॉर्च की सहायता से कंघी के छिद्रों में से प्रकाश को निकालें। प्रकाश की किरणों के पथ में एक समतल दर्पण रखिए। आप क्या देखते हैं? हाँ, हमें किरणें दर्पण से परावर्तित होती हुई दिखती हैं। इन्हें दिखाए अनुसार अंकित करिए और अभिलंब को भी बनाइए। अब आपतन कोण और परावर्तन कोण को पहचान कर अंकित करिए। डी या प्रोटेक्टर की सहायता से इन कोणों को नापिए। आप देखेंगे कि दोनों कोण लगभग बराबर हैं। इससे परावर्तन का पहला नियम सिद्ध होता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं। बच्चों, आप टॉर्च की स्थिति को भी बदल बदल कर और भी कई रीडिंग्स ले सकते हैं। जब कागज़ की शीट मेज पर बिछाई गई है तो वह एक तल को निरूपित करती है। जब इस कागज़ की शीट को काट कर इधर दिखाए अनुसार मोड़ते हैं तो हम एक नया तल बना देते हैं। अब हमें केवल आपतित किरण और अभिलंब ही एक तल में होने के कारण दिखाई दे रहे हैं और परावर्तित किरण के तल के बदल जाने के कारण यह दिखाई नहीं दे रही है। इसी के साथ परावर्तन का दूसरा नियम भी सिद्ध होता है कि आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण सदैव एक ही तल में होते हैं। चलिए बच्चों, अब हम नियमित और विस्तृत परावर्तन के बारे में पढ़ते हैं। बच्चों, हम जानते हैं कि किसी सतह पर पड़ने वाली किरणें परावर्तित हो जाती हैं। जब परावर्तन दर्पण जैसे किसी पॉलिश की गई सतह से हो रहा हो तो इसे नियमित परावर्तन कहा जाता है। जल की सतह, चमकीली टाइल्स की सतह से प्रकाश का परावर्तन नियमित परावर्तन का उदाहरण है।
नियमित परावर्तन प्रतिबिंब बनाने में समर्थ होता है। इसलिए जब भी हम किसी चमकदार तल को देखते हैं तो उसमें हमें अपना प्रतिबिंब दिखाई देता है। लेकिन जब प्रकाश की किरण किसी दीवार या किसी लकड़ी की बनी सतह पर पड़ती है तो होने वाले परावर्तन को विसरित परावर्तन कहा जाता है। इस स्थिति में हमारा प्रतिबिंब भी नहीं बनता। इसलिए हमें दीवार या लकड़ी के मेज में कोई प्रतिबिंब नहीं दिखाई देता। विसरित परावर्तन में प्रकाश की किरणें भिन्न-भिन्न दिशाओं में परावर्तित हो जाती हैं। हमारे नेत्रों तक पहुँचने वाला प्रकाश सामान्य रूप से विसरित परावर्तन का ही परिणाम होता है। आइए बच्चों, अब हम बहुप्रतिबिंब के बारे में जानते हैं। बच्चों, दो समतल दर्पण लेकर टेप की सहायता से इन्हें जोड़ें। ध्यान रहे कि दर्पण आसानी से अलग-अलग कोणों पर मुड़ जाए। अब दिखाए अनुसार दर्पणों को एक कोण पर सेट करें। दर्पण के सामने कोई भी वस्तु जैसे कि मोमबत्ती, बॉल या पेंसिल रख सकते हैं। इसका प्रतिबिंब हमें दर्पण में दिखाई देता है। अब दोनों दर्पणों के बीच कोण को बदलिए, अर्थात जो जोड़े गए दर्पण हैं उन्हें एक दूसरे के निकट ला सकते हैं या दूर ले जाइए। आप देखते हैं कि जैसे-जैसे दर्पणों के बीच का कोण बदलता है, उसी प्रकार बन रहे प्रतिबिंबों की संख्या भी बदल जाती है। तो बच्चों, क्या आप इन प्रतिबिंबों के बनने का कारण बता सकते हो? बच्चों, यह प्रतिबिंब परावर्तित प्रकाश के दोबारा परावर्तन के कारण बनते हैं। इसका दैनिक जीवन में उपयोग आपने नाई की दुकान में देखा होगा। जब हम अपने बाल कटाने जाते हैं, जब अपने सर के पीछे के बाल देखने के लिए नाई आपको सामने लगे शीशे में अपना प्रतिबिंब हाथ में पकड़े हुए दर्पण में देखने के लिए कहता है।
तो बच्चों, आपको पता है दर्पणों के द्वारा बहुप्रतिबिंब बनने की धारणा का उपयोग ही बहुमूर्तिदर्शी या क्लाइडोस्कोप में भांति-भांति के आकर्षक पैटर्न्स बनाने के लिए किया जाता है। आइए बच्चों, हम अपना एक क्लाइडोस्कोप बनाते हैं। क्लाइडोस्कोप बनाने के लिए दर्पण की तीन आयताकार पट्टियाँ लीजिए और इन्हें प्रिज्म की आकृति में जोड़िए। अब इन्हें गत्ते की बनी एक बेलनाकार ट्यूब में दृढ़ता से लगाइए। ट्यूब के एक सिरे को गत्ते की एक डिस्क से बंद कीजिए, जिसमें भीतर का दृश्य देखने के लिए एक छिद्र हो। इस पर प्लास्टिक की पारदर्शी शीट चिपकाइए। ट्यूब के दूसरे सिरे पर समतल कांच की एक वृत्ताकार प्लेट दर्पणों को छूते हुए दृढ़तापूर्वक लगाइए। अब इसमें छोटे-छोटे रंगीन कांच के टुकड़े रखिए। आपका क्लाइडोस्कोप तैयार है। इस छिद्र से जब हम अंदर झांकते हैं तो आपको ट्यूब में भली भांति के पैटर्न्स, अलग-अलग तरीके के डिज़ाइंस दिखाई देते हैं। तो इस प्रकार हम अपना क्लाइडोस्कोप बना सकते हैं। चलिए बच्चों, अब हम सूर्य के प्रकाश के बारे में कुछ जानते हैं। आपने वर्षा के पश्चात आकाश में इंद्रधनुष या सतरंगी पेंक को अवश्य देखा होगा। क्या आपको पता है इंद्रधनुष प्रकाश के विक्षेपण के कारण बनता है? आइए एक क्रिया के द्वारा जानते हैं कि प्रकाश का विक्षेपण किसे कहते हैं। एक कटोरी लीजिए, उसमें जल भरिए। फिर कटोरी में एक समतल दर्पण को लंब रूप में रखिए। इस व्यवस्था को किसी खिड़की के निकट इस प्रकार से रखें कि दर्पण पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ सके और कटोरी की स्थिति को इस प्रकार से रखें कि दर्पण से परावर्तित होने वाला प्रकाश किसी श्वेत दीवार पर पड़े।
परावर्तित प्रकाश में आपको अनेक रंग दिखाई दे रहे हैं। प्रकाश का अपने रंगों में विभाजन प्रकाश का वर्ण विक्षेपण या डिस्पर्जन कहलाता है। तो बच्चों, इंद्रधनुष विक्षेपण दर्शाने वाली एक प्राकृतिक परिघटना है। चलिए बच्चों, अब हम हमारे शरीर के एक महत्वपूर्ण अंग, जिसकी वजह से हम आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं, हमारे नेत्र, इनके बारे में पढ़ते हैं। हम ये पढ़ चुके हैं कि आसपास की वस्तुएँ हमें प्रकाश के परावर्तन के कारण दिखाई देती हैं। आइए अब हम यह जानते हैं कि जब हमारे नेत्रों में परावर्तित प्रकाश की किरणें पड़ती हैं तो क्या होता है। बच्चों, हमारे नेत्र का आकार लगभग गोल होता है। नेत्र की सबसे बाहरी परत को कॉर्निया कहा जाता है। इस परत का रंग सफ़ेद होता है और यह पारदर्शी है। पारदर्शी, हाँ, अर्थात इस परत के द्वारा प्रकाश की किरणें हमारे नेत्र में प्रवेश कर जाती हैं। कॉर्निया कठोर दीवार की तरह कार्य करती है, लेकिन इसका कार्य क्या है? बच्चों, यह नेत्र के आंतरिक भागों को दुर्घटनाओं से बचाती है। कॉर्निया के पीछे गहरे रंग की पेशियों की एक संरचना होती है, जिसे हम परितारिका या आइरिस कहते हैं। आइरिस नेत्र का वह भाग है जो इसे इसका विशिष्ट रंग प्रदान करती है। जब हम कहते हैं कि इस व्यक्ति की आंखें नीली हैं या भूरी हैं, तो वास्तव में हम परितारिका के रंग की ही बात कर रहे होते हैं। परितारिका या आइरिस नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। इसमें एक छोटा सा द्वार होता है जिसे हम पुतली कहते हैं।
यदि हम टॉर्च के प्रकाश को सीधा नेत्र में डालें तो पुतली का आकार कम हो जाता है, क्योंकि प्रकाश की इतनी तीव्रता को नेत्र सहन नहीं कर सकता। लेकिन यदि कम प्रकाश हो या अंधेरा हो तो पुतली का आकार बढ़ जाता है, ताकि अधिक प्रकाश नेत्र में पहुँच सके और आसपास की वस्तुओं को देखा जा सके। पुतली के द्वारा नेत्र में पहुँची किरण पुतली के पीछे स्थित एक लेंस पर पड़ती है। हमारे नेत्र का लेंस उत्तल लेंस होता है, जो कि बीच में से मोटा और किनारों पर पतला होता है। लेंस प्रकाश को आंख के पीछे एक परत पर फोकसित करता है। इस परत को दृष्टिपटल या रेटिना कहा जाता है। यह अनेक तंत्रिका कोशिकाओं की बनी होती हैं। दो प्रकार की तंत्रिका कोशिकाएं यहाँ पाई जाती हैं, शंकु जो तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं और शलाकाएं जो मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं। तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा अनुभव की गई संवेदनाओं को दृक तंत्रिकाओं यानी कि ऑप्टिक नर्व्स के द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिया जाता है। बच्चों, हमारे नेत्र में एक जगह पर अंध बिंदु होता है। अब ये अंध बिंदु क्या है, या जिसे हम लोग ब्लाइंड स्पॉट भी कहते हैं? बच्चों, ये वह जगह है जहां पर जब प्रकाश पड़ता है तो हमें कुछ दिखाई नहीं देता है। चलिए आइए अंध बिंदु की उपस्थिति या इसके अस्तित्व को एक क्रिया के द्वारा जानते हैं। एक कागज की शीट पर एक गोल चिन्ह लगाइए और इससे कुछ दूरी पर एक क्रॉस बनाइए। कागज की शीट को नेत्र से भुजा की दूरी पर पकड़िए। अपने बाएं नेत्र को बंद कीजिए और क्रॉस को कुछ देर तक लगातार देखते रहिए। अपने नेत्र को क्रॉस पर स्थिर रखते हुए शीट को धीरे-धीरे अपनी ओर लाइए। आप क्या देखते हैं? गोल चिन्ह शीट के किसी दूरी तक आने पर अदृश्य हो जाता है। अब आप अपना दायां नेत्र बंद कीजिए। अब गोल चिन्ह पर देखते हुए इसी क्रियाकलाप को फिर से दोहराइए।
क्या हुआ? इस बार क्रॉस अदृश्य हो गया? हाँ बच्चों, क्रॉस या गोल चिन्ह का अदृश्य होना यह दर्शाता है कि रेटिना पर एक ऐसा बिंदु है जो प्रकाश पड़ने पर इसकी सूचना मस्तिष्क तक नहीं पहुंचाता है। यह अंत बिंदु ऑप्टिक तंत्रिका और रेटिना की संधि पर होता है, जहां पर कोई भी ऑप्टिक नर्व नहीं होती है। इसीलिए हमें गोल बिंदु और क्रॉस उस दूरी पर दिखाई नहीं देते जिस दूरी पर इनके द्वारा आने वाली प्रकाश की किरणें अंध बिंदु पर फोकस होती हैं। अंध बिंदु पर कोई ऑप्टिक तंत्रिका नहीं होने के कारण मस्तिष्क तक कोई सूचना नहीं पहुंचती है। बच्चों, मानवीय नेत्र के बारे में एक और दिलचस्प बात यह है कि रेटिना पर बने प्रतिबिंब का प्रभाव वस्तु को हटाने पर तुरंत ही खत्म नहीं होता। यह लगभग एक बटा सोलह सेकंड तक बना रहता है। चलिए इसे भी एक उदाहरण के द्वारा जानते हैं। देखिए, हमारे आसपास यहाँ कुछ तस्वीरें हैं जिनमें बहुत हल्का सा अंतर है। इन चित्रों को एक प्रतिबिंब प्रति सेकंड के साथ देखें। यह कुछ इस प्रकार दिखती हैं। अब यही दर पाँच प्रतिबिंब प्रति सेकंड बढ़ाकर देखते हैं। बच्चों, क्या आप कोई अंतर नोट कर सकते हैं? हमारे नेत्र चित्रों को बदलते हुए देख पाते हैं। अब हम यदि चित्रों को बदलने की दर 24 प्रतिबिंब प्रति सेकंड कर दें, अरे यह तो किसी वीडियो की तरह चलते हुए दिखाई दे रही है। फिल्म में नेत्र के इसी गुण का उपयोग किया जाता है। सो बच्चों, नेत्र हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है, इसीलिए आवश्यक है कि हम इनकी उचित देखभाल करें। आइए अब नेत्रों की देखभाल के कुछ तरीकों पर चर्चा करते हैं। नेत्रों को बार-बार रगड़ना नहीं चाहिए। इन्हें बार-बार साफ पानी या जल से धोना चाहिए। पठन सामग्री को सदैव नेत्र की सामान्य दृष्टि पर, सामान्य दूरी पर रखकर पढ़ना चाहिए। हमें वही आहार लेना चाहिए जिसमें विटामिन ए अधिक मात्रा में हो। आपके नेत्रों में कोई धूल का कण गिर जाए तो इन्हें स्वच्छ जल से धोएं। सूर्य या वेल्डिंग वाले स्थान पर अत्यधिक तीव्र प्रकाश स्रोत को कभी भी सीधे नेत्रों से ना देखें। यदि कोई समस्या है तो किसी नेत्रों के डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए।
आइए बच्चों, अब हम ब्रेल पद्धति के बारे में जानते हैं। चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्तियों के लिए उपयोग होने वाला सर्वाधिक लोकप्रिय साधन ब्रेल पद्धति है। यह लुइस ब्रेल के द्वारा विकसित की गई पद्धति है। यहाँ अंग्रेजी वर्णमाला के कुछ अक्षरों तथा कुछ सामान्य शब्दों को प्रदर्शित करने के लिए बिंदुकित पैटर्न्स का उपयोग किया जाता है। देखो बच्चों, जहाँ यहाँ पे कैट लिखा हुआ बताया है, ये सी, ए और टी, इन उभरे हुए पैटर्न्स को चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति छूकर पहचान लेते हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ की दोहराई करते हैं और सीखते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा है। प्रकाश सभी पृष्ठों से परावर्तित होता है। विसरित परावर्तन किसी खुरदरी सतह से होता है। किसी कोण पर झुके दो दर्पण अनेक प्रतिबिंब बनाते हैं। बहुलित परावर्तन के कारण क्लाइडोस्कोप में सुंदर पैटर्न बनते हैं। प्रकाश का अपने घटक रंगों में विभक्त होना विक्षेपण कहलाता है। सामान्य नेत्र समीप या दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। ब्रेल पद्धति का उपयोग करके चाक्षुष विकृति युक्त व्यक्ति पढ़ और लिख सकते हैं। चलिए बच्चों, अब हम कुछ प्रश्न देखते हैं और उम्मीद है कि आपको इन सब के जवाब आते होंगे। परावर्तन के नियमों के बारे में बताइए। नियमित तथा विसरित परावर्तन दर्शाने वाले पदार्थों का एक-एक उदाहरण दीजिए। इन्हें आप सोचिए, समझिए और करने की कोशिश करिए। तो बच्चों, इस प्रकार हमारा आज का ये अध्याय समाप्त होता है। इसमें हमने परावर्तन के नियमों को ध्यान से पढ़ा। हमने यह देखा कि बहुप्रतिबिंब किस प्रकार बनते हैं। हमने यह भी देखा कि ब्रेल पद्धति किस प्रकार से चाक्षुषहीन व्यक्तियों के लिए महत्वपूर्ण है। तो बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये अध्याय अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो बच्चों, आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आगे फिर मिलेंगे एक नए अध्याय के साथ। धन्यवाद।